नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए एनटीपीसी की तरफ से जो है यहाँ पे एक्सपीरियंस इंजीनियर की वैकेंसी निकली, लेकिन देखिए ये जो वैकेंसी आपका है तो ये केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए निकाली गई है। तो आप लोग जो है देख सकते हैं official website पे, तो यहाँ पे जो है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, डिटेल नोटिफिकेशन जो है आप लोग इसमें देख सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये पब्लिश किया गया हुआ है। तो देखिए इस पीडीएफ में जो है आपको यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे रिगार्डिंग आपका यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या है और साथ में नंबर ऑफ वैकेंसी की। तो इसमें देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी आपकी निकाली गई है जो कि आपका है ये, अ, फीमेल ग्रेजुएट इंजीनियर्स के लिए आपका है, ये बेसिकली सिर्फ फीमेल कैंडिडेट के लिए है। तो इसमें देखिए जो इंजीनियरिंग एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग की जो वैकेंसी आपकी है इसमें, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन से डिसिप्लिन के, जैसे इलेक्ट्रिकल वालों का जो है इसमें 22 वैकेंसी है, मैकेनिकल वालों का 14 है और इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 14 है इसमें। और क्वालिफिकेशन जो देखिए इसमें मांगा गया हुआ है full time bachelor's degree in engineering और टेक्नोलॉजी, जो कि आपका जो 65% मार्क्स से आपका कम नहीं होना चाहिए, 65% मार्क्स आपका बी बीटेक में होना चाहिए। और ये जो है आपका ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, और यानी कि जो जनरल कैंडिडेट है और साथ में जो, जो भी और ओबीसी कैंडिडेट होंगे डब्ल्यू एस उनके लिए। और यहाँ पे दिया 55% है आपका एस टी एस सी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए ये है। और देखिए कौन कौन से डिसिप्लिन अलाउड है इसमें, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि आपका कॉम्बिनेशन में ये सारे अगर हैं, जैसे आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कॉम्बिनेशन में आपका ये जो है electrical, electrical electronics, electrical instrumentation and control, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं इसमें। दूसरा मैकेनिकल इंजीनियरिंग का है, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में कौन कौन से कॉम्बिनेशन आपका अलाउड है, जैसे मैकेनिकल, प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और इसके अलावा आपका थर्मल और मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन या पावर इंजीनियरिंग, अगर आपका इनमें से किसी भी कॉम्बिनेशन में तो है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। वहीं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की बात करते हैं तो इसमें देखिए electronics, electronics and telecommunication, electronics and power, power electronics और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, कोई भी कॉम्बिनेशन में आपका यदि है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरीके से इंस्ट्रूमेंटेशन का भी आप देख सकते हैं यहाँ पे electronics and instrumentation, instrumentation and control और इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल, कोई भी कॉम्बिनेशन में आपका हो तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और एज लिमिट की देखिए बात करते हैं इसमें, तो इसमें देखिए अपर एज लिमिट जो दिया हुआ है तो ये जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए जो है तो वह 27 ईयर है। और जो लास्ट डेट है आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो वही जो है इसमें आपका दिया हुआ है कि उसी डेट को काउंट किए जाएंगे। और एज रिलैक्सेशन जैसे एस टी एस सी और ओ बी सी कैंडिडेट जो नॉन क्रीमी लेयर है तो उनके लिए तो दी जाएगी, जैसे एस टी एस सी के लिए 5 ईयर और ओ बी सी के लिए 3 ईयर्स की दी जाती है, तो वो आपका लागू रहेगा। ये जनरल जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए 27 ईयर है। और देखिए मेनली यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका, तो ये गेट के 2021 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है तो वो ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट जैसे गेट में आप अपने अपीयर हुआ होंगे आप लोग 2021 का, तो ही आप अप्लाई इसमें कर सकते हैं। और बेसिकली जो शॉर्टलिस्ट किया जाएगा तो जो गेट का 2021 का जो भी स्कोर कार्ड होंगे आपके, जो भी परफॉर्मेंस होगा, तो उसी के बेसिस पे जो है आपका आगे का मतलब जो प्रोसेस होगा वो किए जाएंगे। मतलब जो गेट का स्कोर कार्ड है तो उसी को ही सिलेक्शन क्राइटेरिया माना जाएगा और जो भी स्कोर जिनका हाईएस्ट रहेगा तो उनको फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे।
तो ये है आपका मेनली जो सिलेक्शन प्रोसेस है, इसका कोई रिटर्न एग्जामिनेशन नहीं होगा। ये आपका प्योरली जो है गेट के 2021 के स्कोर कार्ड के बेसिस पे और ओनली 2021 का गेट का गेट का स्कोर कार्ड जो वही सिर्फ वैलिड रहेगा इसके लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि गेट में आप जैसे इन सारे ब्रांचेस में अपने अपीयर हुए होंगे, जो भी आपका रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन है तो उसी में आपका होना चाहिए, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ वैकेंसी जो आपका दिया हुआ था, जैसे इलेक्ट्रिकल के लिए 22, मैकेनिकल के लिए 14 और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन दोनों के लिए जो है इसमें देखिए कॉम्बिनेशन आपका 14 वैकेंसी है। तो ये देखिए आपका वैकेंसी कैटेगरी वाइज भी डिवीजन की गई है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सभी का। और ये देखिए जो आपका दिया हुआ है यहाँ पे कंपनसेशन ऑफ बेनिफिट्स भी, जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड होंगे तो उनको देखिए ये पे स्केल में रखा जाएगा। आपका यहाँ पे दिया हुआ है फोर्टी थाउजेंड से वन लाख फोर्टी थाउजेंड के बीच में आपका यहाँ पे है। और इसके साथ में जो है आपका यहाँ पे जो प्लेसमेंट होगा, तो प्लेसमेंट देखिए जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे तो उनको पहले वन ईयर का जैसे ट्रेनिंग रहेगा वेरियस एनटीपीसी के जितने भी प्लांट्स है वहाँ पे, और इसके बाद जो फाइनल प्लेस रहेगा आपको पोस्टिंग का, तो वो जो है आपका ट्रेनिंग के कंप्लीशन के बाद डिसाइड की जाएगी। और आपको जो है अक्रॉस कंट्री मतलब कहीं भी प्लेसमेंट आपका हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन जो प्रोजेक्ट्स है और स्टेशन जहाँ भी एनटीपीसी के लोकेटेड है तो वहीं पे आपको रखे जा सकते हैं और शिफ्ट में यहाँ पे काम आपके लिए जा सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे इंक्लूडिंग नाइट शिफ्ट भी रहते हैं तो उसमें भी आपको जो है वर्क करने के लिए आपको तैयार रहना होगा। और इसके साथ में देखिए जो रिलैक्सेशन है तो वो तो एज लिमिट में आपका जैसे जो भी वो S T S C candidate है तो उनके लिए तो पाँच साल का है ही, और इसके अलावा जो ओ बी सी कैंडिडेट है तो उनके लिए थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन रखी गई है, जो कि आपको गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहता है, तो वो तो आपका है ही। इसके अलावा देखिए इसमें जो आपका सर्विस बॉन्ड भी रखा गया हुआ है, अब जैसे आपका सेलेक्टेड कैंडिडेट जो भी रहेंगे जो बिलोंग करते हैं जनरल और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी से, तो उनको जो देखिए एक सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड भी बनाना होगा पाँच लाख रुपए का। और यहाँ पे देखिए दो लाख ढाई, दो लाख, दो लाख आपका यहाँ पे दिया हुआ है, दो लाख पचास हज़ार कैंडिडेट, मतलब दो लाख पचास हज़ार का जो बॉन्ड आपको रखना होगा S T S C candidate के लिए। तो ये जो है आपका यहाँ पे दिया हुआ है एटलीस्ट थ्री इयर्स के लिए, जो आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपको जो एटलीस्ट थ्री इयर्स काम करना ही होगा, तो इतना बॉन्ड जो है वहाँ पे आपसे बनवाएंगे। फिर इसके बाद देखिए हेल्थ भी दिया हुआ है इससे रिलेटेड कि ज्वाइनिंग से पहले कैंडिडेट जो है उनको मेडिकल एग्जामिनेशन में जाना होगा, जो भी मेडिकल नॉर्म्स होंगे एनटीपीसी का तो उसके अकॉर्डिंग आपको फुलफिल करने होंगे। यहाँ पे डिटेल नहीं अभी दिया आपका, ये वेबसाइट में अवेलेबल हो जाएगा आपका यहाँ पे कि क्या क्या रिक्वायरमेंट रहेगा आपका, इन सारे वेबसाइट पे ही आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर। और देखिए अप्लाई करने का जो डेट आपका है, मतलब जो अप्लाई करने का डेट है आपका आज ही से ये स्टार्ट हुआ है, सोलह अप्रैल से स्टार्ट हुई है इसकी, और आपको official website पे ही आपको यहाँ पे विजिट करके अप्लाई करनी है। तो हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और गेट दो हज़ार इक्कीस का इक्कीस का जो स्कोर कार्ड है वही इसमें सिर्फ आपका वैलिड है, बाकी और भी कोई गेट का स्कोर कार्ड जो है वो इसमें नहीं आपका दिया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो, जो आपका प्लेसमेंट अप्लाई करने का डेट आपका दिया हुआ है, कमेंसमेंट जो होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो आपका सोलह चार दो हज़ार इक्कीस है।
और लास्ट डेट है इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो वो है आपका छः पाँच दो हज़ार इक्कीस है। तो छः मई 2021 इसका लास्ट डेट है और स्टार्टिंग आपका आज से हो चुका है। तो जो लोग भी फीमेल कैंडिडेट है तो वो अप्लाई कर सकते हैं इसको, और जिनका भी गेट में अच्छा स्कोर कार्ड है तो उनका होने का चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि इसमें प्योरली जो है आपका गेट का स्कोर कार्ड है उसी के बेसिस पे ही होने वाला है। और एक चीज़ इसमें देखिए इंपॉर्टेंट ये भी है कि जो फाइनल ईयर में स्टूडेंट है, तो जो कैंडिडेट मतलब फाइनल ईयर में है तो वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ कहीं पे आपका, तो इसमें मतलब जो कैंडिडेट फाइनल ईयर में है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उनको जो है ये दिखाना होगा, मतलब जब भी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा तो आप लोग जो है उस समय आपको मतलब पूरे डॉक्यूमेंट आपको दिखाने होंगे। तो ये चीज़ इसमें मेंशन किया गया हुआ है। जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे तो उनको अपना जैसे पूरा सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिखाना तो होगा ही, और जो कैंडिडेट मतलब फाइनल ईयर में है तो वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए कोई यहाँ पे ये नहीं है, मना ही नहीं है, आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। But at the time of document verification आपको पूरे जो डॉक्यूमेंट होना चाहिए आपके पास, तो भी अप्लाई इसमें कर सकते हैं। तो चलिए यही कुछ इसमें इन्फॉर्मेशन आपका दिया हुआ था। और भी कोई डाउट रहता है आपका तो आप लोग जो है अपना कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई आपको ज़रूर देंगे।